अच्छा खान पान अक्सर आपको पूरा पोशन देता है लेकिन जब आप गर्भवती हैं आपको कुछ अतिरिक्त पोशन की जरूरत पड़ती है हमारी गाइनकोलजी एक्सपर्ट डॉक्टर उमारानी बताएंगी कि कौन से विटमिन हैं जो हमारे लिए सबसे जरूरी हैं और उनके स्त्रोथ क्या हैं हम लोग दो किसम की विटामिन जानते हैं एक वाटर सॉलिबूल और एक वाटर इन सॉलिबूल विटामिन मौका बी कॉंपलेक्स का टागूरी जाता है जिसमें अक्चली प्रेगननष्य में सारे वोडी का बनाबटी व kıटमिन के उपर डेपेंड करता है तो आपको फोली के सीडे हो विटामिन बीडव के टागूरी वेटागूरी वह वाटर सॉलिबल भीतामिन हम यूजली हमको fruits, salads, green leafy vegetables में सारे में मिल जाता है इसमें बेबी को जो cell ग्रो कर रहा है बेबी क्या है? वोवम एक स्पॉर्म से पैदा हुआ है तो एक cell, दो cell, मिलके दो cell से 8, 8 से 16 ऐसे multiplication होके बेबी का each and every parts बनता है तो during multiplication उसको nutrition भी चाहिए, vitamins चाहिए अगर आप अपने को स्पॉर्ण के बारे में यह जरूरत नहीं बोलूँगी कि अगर आप अपने को sun exposure daily करो at least 20 minutes, preferably 10 a.m. to 2 p.m. जो sun exposure है अगर आपने को करो तो उस ताइमें आपका body में automatically vitamin D formation होता है अगर vitamin D का body में label ज्यादा होती है तो आप जो भी चीज calcium rich diet ले रहे हो वो body में अपने आप अबज़र हो जाता है आपको extra calcium लेने की ज़रूरत नहीं पड़ता क्यूंकि बेबी का body huddy जो बनते हैं, bones वो सारे मा का calcium से ही बनते हैं तो मा को अगर हम reach कराये calcium में तो बेबी का भी कमजोरी नहीं होगी mother का भी post delivery उसको problem ना हो तो काईदे से देखने से देखें कि सारे vitamins pregnancy में ज़रूरी है तो इसलिए हम बोलते हैं कि सारे fruits लिजे जितना natural fruits है minerals मिल जाएगा नारियल पानी आपका green leafy vegetables all sorts of vegetables and fruits alerts will give you all sorts of vitamins गर्भावस्ता के बारे में अतिक चांकारी के लिए lock on करे onlymyhealth.com